HUMNABAD MAIN JMK DEVELOPMENT की ओर से एचएम कॉम्प्लेक्स के सामने इफ्तार और ताम का इंतज़ाम किया गया, जिसमें HUMNABAD की कई जनता के साथ ही साथ HUMNABAD JDS PARTY के MLA CANDIDATE भी इस इफ्तार पार्टी में शामिल रहे। और इस इफ्तार पार्टी में जमील खान साहब और मौलाना अब्बास नदवी ने सभी इस इफ्तार और ताम में आई अवाम का शुक्रिया अदा करते हुए और क्या कहे, आइए हम आपको बताएंगे।
आज सोलहवां रमज़ानुल मुबारक होने मुकम्मल हो चुका है। आज JMK DEVELOPERS की तरफ से हमारे ऑफिस के सामने इफ्तार पार्टी प्लस रोज़दारों को खाने का इंतज़ाम भी रखा गया था, जिसमें शहर HUMNABAD के मुअज़्ज़िज़ अशख़ास के अलावा तकरीबन पंद्रह अठारह सौ से ज़ायद लोग हमारी इफ्तार पार्टी में शरीक होकर हम लोगों को एक खिदमत का मौका दिया गया। हम तमाम हाज़रीन दावत का तहे दिल से ममनून व मशकूर हूँ। दूसरी बात ये कि रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये फरमान है कि जिस किसी ने भी रोज़दार का रोज़ा खुलवाया या उसे एक लुक़मा भी अगर हम खाना खिलाते हैं तो उसका बहुत बड़ा अज्र व सवाब है। वैसे हमारे इस ऑफिस के सामने गुज़िश्ता करीब दस सालों से इफ्तार पार्टी और ताम का इंतज़ाम होता है। इस इफ्तार पार्टी में हमारे नौजवान साथी जिन्होंने इफ्तार की ज़िम्मेदारी भी निभाई और आने वाले रोज़दारों को बड़ी दिलचस्पी के साथ, बड़ी मेहनत के साथ उनकी सरबरी भी की और जितने भी आने वाले लोग थे सभी लोगों को दावत इफ्तार भी करवाया, खाना भी खिलवाया और लोगों का शुक्रिया अदा करके उन्हें रुखसत भी करवाया। दूसरी बात यह है कि हर जगह दावत इफ़्तार होते हैं। बहुत सारे लोग इफ़्तार करवाने का मकसद बाज़ लोगों का सवाब की नीयत होती है तो कुछ लोगों का सियासी एतबार से भी इफ़्तार पार्टियाँ करवाते हैं। इस महीने में रमज़ान की रहमतें, बरकतें और रौनकों को देखा जा सकता है। वही एक सीन आज आपके सामने एक रमज़ान की रौनकों रौनकों वाली सीन थी, जो मगरिब के फौरी बाद से लेकर ईशा के अज़ान से कुछ पहले तक एक हुजूम की शक्ल में लोग आते गए और जो है ना हस्ब इस्तिताअत अपने हिसाब से जो है ना जिसको जहाँ जगह मिली, जिसको जैसा भी मिला, वो इसी तरीक़े से खाना खा कर गए हैं। हम और एक मर्तबा तहे दिल से को कबूल करते हुए तशरीफ़ लाए और इसमें हमारे जनता दल के उम्मीदवार सीएम फैज़ साहब भी तशरीफ़ लाए थे। हमने इसमें बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार अंकुश गोखले साहब को भी मदऊ किया था, लेकिन वो किसी वजह से ना आ सके। और जो है ना, बहुत देर तक ये सिलसिला चलता रहा। लोग जोश दर जोश आते गए और जो है ना, अपने हिसाब से खाना खा कर गए। हम लोग जो है ना, उन सभी लोगों का शुक्र अदा करते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जानिब से अल्लाह रब ताला ने हमसे इतना काम लिया। हम उनका बहुत बहुत अल्लाह ताला का भी हम शुक्र अदा करते हैं कि हर साल की तरह इस साल भी हमको इतनी रोज़दारों की इतनी खिदमत करने का मौका मिला। इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में भी हम इसी तरीक़े से रोज़दारों के लिए इफ़्तार और ताम का इंतज़ाम करेंगे। ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है, उसका फ़ज़ल करम है कि वो हमको एक ज़रिए से काम ले रहा है। इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में भी हम इसी तरीक़े से करते रहेंगे। अल्लाह की ज़ात पर हमें भरोसा है कि इंशाअल्लाह ताला हर साल की तरह आने वाले साल में भी अच्छे पैमाने पर रोज़दारों के लिए इफ़्तार और ताम का इंतज़ाम करेंगे। बोलकर मैं इतना कहते हुए अपनी बात को यहीं ख़त्म किए देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
ये बड़ी मसर्रत का महीना है और अल्लाह की तरफ से अहले ईमान के लिए एक इनाम है। इसके रोज़े फ़र्ज़ है और रोज़े अल्लाह के लिए है और उसका बदला भी अल्लाह तबारक व तआला ही है। तो इस मुबारक महीने में जो रोज़े रखे जाते हैं उसकी सोशल लाइफ में फ़ायदा ये है कि वीकर्स को और मालदारों को और मिडिल क्लास को सबको जो है एक सफ़ में खड़ा करना है। जैसे नमाज का सबक है कि नमाज में सब सारे एक ही सफ़ में खड़े रहते हैं, रोज़ों में जो है फ़िज़िकली तौर पर, मेंटली तौर पर ये समझाना है कि सोसाइटी में चाहे इंसान कितना ही मालदार हो, गरीब हो, मुतवस्सित हो, वो सब अल्लाह के पास एक जैसा है। और उसको भूखा रखकर गरीबों का एहसास दिलाना, भूख का एहसास दिलाना, अल्लाह की याद करवाना, ये असल में मेन मकसद है। रोज़े का दूसरा जो मकसद कुरान में बयान किया गया है, रोज़े के ज़रिए तकवा पैदा करना है। तकवा यानी कि अल्लाह का डर, और अल्लाह हर जगह हाजिर व नाजिर है। अगर अल्लाह को वो देख रहा है तो ठीक है, अगर अल्लाह को देखने का उसमें ख्याल नहीं है तो कम अज़ कम अल्लाह बंदे को देख रहा है। ये एहसास के साथ इबादत बंदा जो है रमज़ान में प्रैक्टिकल तौर पर करता है। और यही प्रैक्टिस पूरे महीने में कराई जाती है कि अगर कोई रोज़ा है तो वो अकेला एक अंधेरे कमरे में बैठा तो भी खाता पीता नहीं है, जंगल में है तो भी खाता पीता नहीं है, दोस्तों के साथ भी खाता पीता नहीं है। उससे जब पूछा जाता है कि तुम अकेले हो, खा पी सकते हो, तो वो कहता है भाई मैं तुम्हारे लिए रोज़ा नहीं हूँ, अल्लाह के लिए हूँ और अल्लाह हर जगह देख रहा है। ये एहसास को पैदा करना है। इसी रमज़ान की मुनासिबत से बहुत सारे जिनको अल्लाह ने माल दौलत दिया है वो गरीबों में जो है अनाज तकसीम करते हैं, कपड़ा बांटते हैं, ज़कात निकालते हैं, इसी तरह खाना खिलाते हैं। जो जो खैर के काम हैं वो बढ़ चढ़ कर करते हैं, क्योंकि ये महीने में नेकियां भी अच्छा अच्छे काम के बढ़ा दिए जाते हैं। नफिल को फ़र्ज़ के बराबर, फ़र्ज़ को जो है सत्तर फ़र्ज़ों के बराबर कर दिया जाता है। यहाँ एक गलती, जैसे कि इज्तिमाई तौर पर हम लोग इफ्तार तो करा रहे हैं जिसका बहुत बड़ा सवाब है, और कई ग्रुप हिंदुस्तान में इफ्तार भी कराते हैं। अल्लाह जिनको दिया है वो सबको बुलाते हैं, खिलाते पिलाते इफ्तार कराते हैं। लेकिन सब ज़कात जिन पर वाजिब है मालिक निसाब, उनको ये जानना ज़रूरी है कि रमज़ान में जो ज़कात निकालते हैं, ज़कात का निज़ाम भी इज्तिमाई होना ज़रूरी है। जैसे नमाज का हुक्म है कि नमाज सिंगल नहीं पढ़ना है, सब जमा होकर जमात से अदा करना है। इसी तरह ज़कात भी जमा होकर ग्रुप की शक्ल में निकाल कर जो सोसाइटी में कमज़ोर लोग हैं उनकी ऐसी हेल्प करना कि फिर दोबारा उनको ज़कात के माल की ज़रूरत ना पड़े। तो ये खाना पीना जो खिला रहे हैं ये भी अजर व सवाब है, लेकिन सबसे बड़ा सोसाइटी को ज़िंदा करना, सोसाइटी को साथ में लेकर चलना, ये सबक है। लिहाजा आज जो है हमारे ये JMK ग्रुप की जानिब से HUMNABAD में एक बेहतरीन पार्टी की गई। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इनके खुलूस को कबूल करे और इसका अजर दे और साइमीन को भी अजर दे, इनके नीयतों पर इनके लिए जो है आगे कारोबार के रास्ते खोले और अल्लाह ताला हर वो जो रोज़ेदारों का ख़याल करता है उसको अल्लाह ताला ख़ूब अपनी नेमतों से नवाजे। अब आखिर में हमारी ये तमन्ना है और हमारे रब से ये दुआ है कि अल्लाह ताला हिंदुस्तान को नज़र बद से बचाए। यहाँ बाहर की बहुत सारी क़ुव्वतें कारफरमा हैं, क्योंकि मुसलमान ये एक मुख्तलिफ़ मज़ाहिब को लेकर चलने वाला मुल्क है। यहाँ हज़ारों किस्म के नज़रियात के लोग रहते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब कुछ रहते हैं। दुनिया में एक नमूना है ये। अल्लाह से दुआ है कि इस नमूने को अल्लाह बाकी रखे और हिंदू मुस्लिम भाईचारा कायम रहे और आपस में खुलूस और मोहब्बत से ये मुल्क तरक्की करता रहे। सियासी ज़रूरतों के लिए जो लोग जोड़ तोड़ की सियासत कर रहे हैं, अल्लाह उन्हें भी हिदायत दे।